प्यारे विद्यार्थियों, अंग्रेज अफगान संबंध के विषय पर हम चार व्याख्यान कर चुके हैं और यह पांचवा व्याख्यान है। विगत व्याख्यान की हम बात करें ताकि थोड़ा सा रिमाइंड हो जाए तो मैं आपको बता दूँ कि अंग्रेज जो कि शाह शुजा को अफ़गानिस्तान का शासक बना करके आए थे, अफ़गान लोगों ने उसको स्वीकार नहीं किया और लगातार वहाँ अनरेस्ट चलता रहा और परिणाम यह हुआ कि अंग्रेज को वहाँ से हटना पड़ा। और जो अफगानों का उस समय नेता था, दोस्त मोहम्मद का बेटा अकबर खां अकबर खां और अंग्रेज़ों के बीच में संधि हुई, जिसमें दोस्त मोहम्मद जिस, जिसको कि बंदी बना करके कलकत्ता में रखा हुआ था, उसकी रिहाई अंग्रेज़ों को माननी पड़ी और बहुत सारी मांगे अंग्रेज़ों को मांगनी माननी पड़ी। चार ब्रिटिश अधिकारी अफगानों के पास में बंधक रखे गए जमानत के रूप में। संधि के बाद भी अफगानों ने मैन काटन की हत्या कर दी और अब अंग्रेज़ों को आदेश मिला, अंग्रेज़ सेना को, कि अफ़गानिस्तान से वापस ब्रिटिश भारत की तरफ़ लौट लौट के आ जाएँ। और अब वहाँ से लौट रहा है एल्फिंस्टन, जो कि उस समय वहाँ पर लीड कर रहा है सेना को, वो वहाँ से वापस लौट रहा है। लेकिन अकबर खां, जो कि इस समय अफगान का शासक था, उसने लौटती हुई सेना, जब सेना लौट रही थी तो उस सेना पर प्रहार करवा दिया, ऐसा माना जाता है। यद्यपि उसने सुरक्षा का दायित्व तो संधि की शर्तों में माना था, लेकिन अफगानों ने लौटती हुई सेना पर आक्रमण किया और 16,000 लोगों में से जो 16,000 की सेना थी सबको उन्होंने ख़त्म कर दिया। केवल एक डॉक्टर ब्राइडन जलालाबाद तक पहुंचा। शाह शुजा भी मारा गया और रणजीत सिंह, महाराजा रणजीत सिंह, पंजाब के महाराजा रणजीत सिंह की अट्ठारह सौ उनतालीस में मृत्यु हो गई। और जो त्रिपक्षीय संधि हुई थी शाह शुजा, रणजीत सिंह और अंग्रेज, वो संधि भी स्वतः ही समाप्त हो गई। ये हम पिछले व्याख्यान में कर रहे थे।
अब आज हम यदि इस युद्ध के परिणामों की तरफ़ दृष्टि डालें तो अंग्रेज़ों को पहली बार भारी असफलता का सामना करना पड़ा। इससे पहले इतनी बुरी दुर्गति अंग्रेज़ों की नहीं हुई थी। जितनी जन धन की हानि इस अभियान से हुई, वो भी पहले कभी नहीं हुई थी। ये अंग्रेज़ों की भीषण पराजय और घोर अपमान था। शाह शुजा जो एक अयोग्य, अलोकप्रिय व्यक्ति था, उसको अफ़गानिस्तान का शासक बनवाने की जो अंग्रेज़ों की जो निर्णय थी, गवर्नर जनरल ऑकलैंड, ये उसकी भारी भूल थी। इतिहासकार स्मिथ लिखता है, अंग्रेज़ नीति जो अफगान के अगेंस्ट थी उसके बारे में, कि उसने ऑकलैंड के बारे में भी लिख रहा है कि उसने बिना युद्ध की आवश्यकता सिद्ध किए यह निर्णय लिया। क्या निर्णय लिया? अफगान पर आक्रमण का। उसने यह नहीं देखा कि अफगानों की जो प्रकृति है वो स्वतंत्र प्रकृति है। ये स्मिथ ने लिखा। तो और अफगान आक्रमण उसने एक भयंकर भूल बताया। ऑकलैंड को वहाँ रूसी प्रधानता की चिंता किए बगैर, जो ऑकलैंड को लग रहा था कि रूस अपना प्रभाव जमा लेगा और हिंदुस्तान में आ जाएगा, तो स्मिथ लिखता है कि उसकी चिंता किए बगैर इस तथ्य पर विचार करना चाहिए था। पेशावर के मामले में वह महाराजा रणजीत सिंह पर दबाव डालने में असफल रहा, अर्थात उसे दोस्त मोहम्मद को पेशावर दिलवाने के प्रयास करने चाहिए थे। दोस्त मोहम्मद कह रहा था मुझे पेशावर दिलवा दो। इसके अतिरिक्त अफगान प्रशासन में अंग्रेजी हस्तक्षेप, अंग्रेजी सेना नायकों की अयोग्यता तथा भारतीय सेना की अफगान मामले में अभिरुचि का अभाव ऐसे तथ्य हैं जिनके कारण अंग्रेज सेना पूरी तरह नेस्तनाबूद हो गई। ऑकलैंड का अखबार, ये जो अफगान आक्रमण है बुरी तरह असफल रहा।
तो ये बातें इतिहासकार स्मिथ ने लिखी। उस देश में अंग्रेज़ों की नीति से ईरानी आक्रामक हो गए। अफ़गानिस्तान के जो उस तरफ़ सीमा पड़ रही थी ईरान की, वो भी आक्रामक हो गए। और उनको भी थोड़ा सा अंग्रेज़ों से भय हुआ तो उन्होंने अपने आप को शक्तिशाली बनाने के लिए रूस की तरफ़ जो है उन्होंने अपने संबंध बढ़ाने प्रारंभ किए। इस युद्ध में जैसा कि इतिहासकार लिखते हैं, विनाशकारी युद्ध में भारत को पंद्रह लाख रुपए व्यय करने पड़े ब्रिटिश भारत को, और इस युद्ध की कीमत भारतीय जनता से वसूल की गई। इससे जो जनहानि की यदि तुलना करें तो वो इससे कहीं अधिक थी। युद्ध में बीस हज़ार जवानों ने अपना बलिदान किया, जिनमें अधिकांश भारतीय मूल के थे। इतिहासकार टाटर लिखता है, ट्राटर ट्राटर लिखता है, चाहे जिस दृष्टि से देखा जाए, अंग्रेज़ों की यह नीतिगत भूल और अपराध दोनों थी। ऑकलैंड और जो उसकी टीम है, उन्होंने बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल और इंग्लैंड सबको अंधेरे में रखा। मध्य एशिया में रूस के खतरे को बढ़ा चढ़ाकर ब्रिटिश सरकार के समक्ष रखा। ये इस प्रकार से जो रिपोर्ट्स वहाँ दी गई, ये भी यहाँ के जो अंग्रेज़ प्रतिनिधि है, ऑकलैंड है, उसकी गलती है। हेरात पर भी जो ईरान का घेरा था वो अनुचित नहीं था। हेरात के शासक कामरान ने बार बार ईरान से हुई संधि को तोड़ा था और उसके क्षेत्र में आक्रमण किए थे। इस कारण ईरान के शाह द्वारा हेरात पर आक्रमण को अनुचित नहीं कहा जा सकता। जो यहाँ ये स्टैंड ले रहा था ऑकलैंड कि ईरान उधर से आ सकता है, तो वो ईरान और अफ़गानिस्तान का निजी मसला था।
ईरान उस पर आक्रमण इसलिए कर रहा था कि भाई अफ़गानिस्तान विश्वासघात कर रहा था। हेरात के शासक जो है संधि को तोड़ रहे थे। अब इंग्लैंड के जो प्रतिनिधि है यहाँ पर, वो इसका इंटरप्रिटेशन ये बता रहे हैं अपने हायर अथॉरिटीज़ को कि ईरान भी इधर बढ़ना चाह रहा है, उसके पीछे रूस है। ये इस प्रकार से इन्होंने पूरी जो रिपोर्टिंग है, वो रिपोर्टिंग गलत की। इतिहासकार रॉबर्ट्स ने ठीक ही लिखा है, इस नीति को बनाने वालों ने आक्रमण के जो बेतुके बहाने बनाए, वे सब घटनाओं की धारा में पता नहीं कहीं लापता हो गए, जिससे उनका उद्देश्य पूरा नहीं हो पाया। तो ये जो परिणाम था इस युद्ध का, अंग्रेज़ों के बिल्कुल प्रतिकूल था और अंग्रेज़ भारी अपमान अंग्रेज़ को यहाँ पर उठाना पड़ा। एलेनबरो जो कि ऑकलैंड के बाद में भारत आता है, उसकी अफगान नीति पे हम थोड़ी चर्चा करेंगे। एल्फिंस्टन जिसका हमने अभी ज़िक्र किया था, दुर्भाग्यपूर्ण घटना का शिकार हुआ, क्यों जब वो वापस सेना सहित लौट रहा था तो वहाँ पर उस पर आक्रमण हुए। दूसरी ओर जनरल not Kandahar पर अधिकार बनाए रखने में सफल रहा। उसे मुक्त कराने के लिए भेजे गए ज, जो जनरल not की जो सेनाएँ हैं, उन्होंने स्थिति को सुधारा। दूसरी ओर जनरल सेल जो जलालाबाद में अफगानों से घिरा हुआ था, ने तब तक स्थिति को यथावत बनाए रखा जब तक पोलक के नेतृत्व में नई सेना नहीं आ गई। तीन सेना नायकों की हम बात कर रहे हैं, एल्फिंस्टन, जनरल not और जनरल not के बाद में जनरल पोलक। Not और एल्फिंस्टन को सफलताएँ नहीं मिली, लेकिन पोलक सेना लेकर के आ गया। पोलक की सफलता से अंग्रेज़ों की स्थिति में काफी सुधार हुआ और पोलक की सफलता ने जो गवर्नर जनरल इस समय जो है उसकी प्रतिष्ठा को बढ़ाई। लेकिन उसने हकलजाई में और उधर जो गजनी में जब उसको पामर, उनका जो अंग्रेज़ अधिकारी पामर के आत्मसमर्पण की सूचना मिली तो ब्रिटिश सेना की वापसी के आदेश दे दिए। एलन बरो ने क्या किया कि अब उनको कहा है कि भाई आप लोग वापस आ जाओ, ब्रिटिश सेना की वापस आने के आदेश दे दिए। सेनापतियों ने संचार साधनों के अभाव का बहाना बनाकर अपनी वापसी को कुछ समय के लिए रोक लिया कि हमें इंफॉर्मेशन नहीं मिली। एलन बरो ने बाद में सेनापतियों की को कहा कि भाई तुम परिस्थितियों के अनुसार निर्णय ले लेना, क्योंकि उस समय आप जानते हैं कैसा ज़माना था, कोई ऐसे संचार के साधन थे नहीं। तो उनको मैसेज कर दिया अपने सेना नायकों को कि आप जैसा वहाँ की परिस्थितियाँ हो उसके अनुसार निर्णय आप जो है वहाँ पे ले लेना। नॉट एवं पोलक दोनों की सेनाओं ने काबुल में संयुक्त रूप से कार्रवाई की। और ये घटनाएँ घट रही हैं 1842 में। नॉट ने गजनी के किले को नष्ट कर दिया। ब्रिटिश सेनाओं ने यूरोपीय कैदियों को मुक्त करवा लिया, लेकिन 12 अक्टूबर 1842 को बर्बरतापूर्वक काबुल का जो बाजार था, बड़ी बाजार जिसको कहते हैं, उसको उड़ा दिया गया। यह एक अक्षम्य अपराध था। इसी दौरान एलन बरो ने अंग्रेजों की प्रतिष्ठा बनाए रखने के लिए कुछ घोषणाएँ की। उसने घोषित किया कि अंग्रेजों की अफगान में, अफगानिस्तान में कोई क्षेत्रीय महत्वाकांक्षा नहीं है और वे अपनी प्राकृतिक प्राकृतिक सीमा से संतुष्ट हैं। उसने अफगानों को सूचित किया कि वह अफगानों के ऊपर ही यह छोड़ते हैं कि वे अपनी अव्यवस्थित स्थिति में जैसी चाहे वैसी सरकार बनाए। यह घोषणा एक डैमेज कंट्रोल था। इसके द्वारा अंग्रेज यह दर्शाना चाह रहे थे कि अफगानिस्तान रहने की दृष्टि से अंग्रेजों के लिए पूरी तरह अयोग्य है। अब हम बात करते हैं दोस्त मोहम्मद की, जो कि दोबारा शासक बनता है 1842 में और अठारह तक वहाँ का शासक रहता है।
तो मैं तो क्या उसकी बात का बुरा भी नहीं माना।
दोस्त मोहम्मद के काल में अंग्रेज़ों और अफगानों के बीच में एक संधि हुई 1855 में, और दोस्त मोहम्मद इस बात के लिए सहमत सहमत हो गया कि वह ईस्ट इंडिया कंपनी के मित्रों का मित्र तथा शत्रुओं का शत्रु रहेगा। दूसरी ओर अंग्रेज़ों ने अफगानिस्तान को उसके आंतरिक मामले में हस्तक्षेप न करने का आश्वासन दिया। अफगान अमीर अठारह के विद्रोह के दौरान भी संधि के प्रति निष्ठावान बने रहे और दोस्त मोहम्मद ने विद्रोहियों की सहायता करने से इनकार कर दिया। यह मैत्री अठारह तक चलती रही, लेकिन दोनों के बीच मन मुटाव प्रारंभ जब हुआ जब दोस्त मोहम्मद ने अंग्रेज़ों की इच्छा के विपरीत हेरात पर आक्रमण कर दिया और अठारह में वहाँ पर अधिकार कर लिया। इसके थोड़े दिन बाद ही दोस्त मोहम्मद की
और तेल मत ना हल्दी वाला
मृत्यु हो गई और उसके बाद में उसके 16 पुत्रों में हुआ उत्तराधिकार का युद्ध
सफ़ाई से कोई मतलब नहीं।
और अफगानिस्तान में कुछ समय के लिए अराजकता बनी रही।
बताऊँ दोबारा दबड़ गए ना तो फिर
दोस्त मोहम्मद ने शेर अली को अपना उत्तराधिकारी चुना था और गवर्नर जनरल लॉरेंस ने अठारह में शेर अली को अफगानिस्तान के शासक के रूप में मान्यता प्रदान कर दी और उसने अफगान के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया।
देखो आप तो कर लोगे लेकिन फिर भी कोई हाँ। रात
अंत में शेर अली काबुल और कंधार को जीतकर
क्योंकि मम्मी बुखार में हिम्मत किसके पास होती है? पर हाथ उसमें आप मान लो।
उसने इन दोनों को आ, आ, अपने अधिकार में ले लिया और अफगानिस्तान का वह शासक बना रहा। ये जो लॉरेंस की जो नीति की यदि हम बात करें तो ये तो हमने पढ़ा है कि अंग्रेज़ों की भीषण पराजय हुई थी प्रथम अफगान युद्ध में, उनका बड़ा अपमान हुआ था क्योंकि अफगानों ने अपनी स्वतंत्रता को बरकरार रखने के लिए व्यापक संघर्ष किया। अंग्रेज नीति निर्धारकों पर इसका तत्काल प्रभाव पड़ा और उन्होंने अग्रगामी नीति का परित्याग कर अकर्मण्यता कहें इसको हम, उस नीति को अपना लिया।
और इस ये जो नीति रही कि अफ़गानिस्तान में हम कुछ नहीं चाहते हैं, ये नीति उन्होंने फिर बना ली। और ताकि दुनिया को भी ये मैसेज जाए कि अंग्रेज़ों का अफ़गानिस्तान में कोई इंटरेस्ट नहीं है। लॉरेंस का विचार था कि अफ़गानिस्तान एक गरीब देश है, इसलिए विदेशियों की एक बड़ी सेना यहाँ नहीं रह सकती और एक छोटी सेना यहाँ अपनी सुरक्षा नहीं कर सकती। उसके अनुसार काबुल, बुखारा और यारकंद आदि स्थानों पर राजनीतिक एवं व्यापारिक मिशन रखना ही लाभदायक था। तो ये एक प्रकार से अहस्तक्षेप की नीति। लॉरेंस चाहता था कि अफ़गानिस्तान के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप किए बिना उसके शासक को शक्तिशाली बनाया जाए। भारत और रूस के बीच अफ़गानिस्तान को एक मित्र देश, बफर स्टेट, साथ में बफर स्टेट, मित्र देश साथ में बफर स्टेट स्वीकार किया जाए। और भारत तथा रूस के प्रभाव की मध्य एशिया में एक स्पष्ट सीमा अंकित कर दी जाए। ये इस प्रकार की नीति जो है लॉरेंस की थी। अब यदि हम थोड़ा कंक्लूजन करें तो ये बात तो बार बार आई गई कि प्रथम अफगान युद्ध अंग्रेज़ों के लिए ठीक नहीं था। बहुत दिक्कतें हुई, बहुत बड़ी पराजय हुई, वहाँ जलील होना पड़ा, दुनिया के सामने अंग्रेज़ों को जलील होना पड़ा और फिर अंग्रेज़ों ने अपनी नीति को चेंज किया और नीति फिर उन्होंने ये बत अपनाई, जैसा अभी अपन ने ज़िक्र कर रहे थे कि वहाँ पर राजनीति में हस्तक्षेप ना किया जाए, वहाँ का जो शासक है उसको ताकतवर बनाया जाए और ताकतवर इसलिए ताकि रूस और उसके बीच में उनका एक दोस्त हो, एक बफर स्टेट हो। तो इस प्रकार से अंग्रेज़ों की जो अफ़गान नीति थी, उस अफ़गान नीति के अंदर यह परिवर्तन आया। कभी-कभी अफ़गान को आर्थिक सहायता भी और इस प्रकार एक अहस्तक्षेप की नीति द्वारा यदा कदा मदद देकर अफ़गानिस्तान को रूस से मिल जाने, रूस के साथ मिल जाने से मतलब रोकने का प्रयास किया गया और उसे रोका गया। शेष अगले व्याख्यान में। बहुत बहुत धन्यवाद।